हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूं आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। रेलवे के अंदर तीन लाख नई भर्तियां आपका इंतजार कर रही है, सरकारी नौकरियां आपका इंतजार कर रही है। इस वीडियो के अंदर बहुत बड़ा खुलासा करने जा रहा हूं। यदि आप बेरोजगार हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और बेरोजगारों के साथ ही जो टैग लगा हुआ बेरोजगारी का, इसको जल्दी से जल्दी हटाने के लिए knowledge TV desi taau YouTube channel पर और फेसबुक पेज पर हर रोज मैं हर रोज मैं जॉब की इंफॉर्मेशन लेके आता हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे, बेल के आइकन को ऑन करके रखेंगे, आपको सारी की सारी भर्तियों की जानकारी मिलती रहेगी। आप उन भर्तियों के लिए अप्लाई कर पाओगे और आप अपना सरकारी नौकरी का सपना साकार कर पाओगे। और इसी के साथ आपका जो बेरोजगारी का टैग है वो भी आपका खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों, रेलवे के अंदर ये भर्ती आपकी आने वाली है, रेलवे के अंदर, जी हाँ, गवर्नमेंट जॉब। एक आरटीआई लगाई थी किसी बच्चे ने, उस आरटीआई में खुलासा हुआ है कि रेलवे के अंदर ढेर सारे पद खाली हैं। कितने पद खाली है वो भी दिखाऊंगा, कब कब ये वैकेंसी आएगी वो भी आपको बताऊंगा। तो देखिए आरटीआई में क्या खुलासा हुआ, देखिए। However, total number of vacant post group C including level one in Indian Railway as available in this office as on 1 March 2024 provisional is दो लाख छत्तीस हजार नौ सौ दो। जी हाँ, ये क्या कहा गया है, किसी बच्चे ने आरटीआई लगाई थी, उसके जवाब में कहा गया है कि हमारे पास एट प्रेजेंट 1 मार्च की स्थिति के अनुसार दो लाख छत्तीस हजार नौ सौ दो पद खाली पड़े हैं। और दोस्तों, सरकार ने अनाउंसमेंट ये कर रखी है कि हम हर साल एएलपी की भर्ती निकालेंगे, टेक्नीशियन की भर्ती निकालेंगे, पैरामेडिकल की भर्ती निकालेंगे, ग्रुप डी की भर्ती निकालेंगे, जेई की वैकेंसी निकालेंगे, एनटीपीसी की वैकेंसी निकालेंगे। हर साल इन्होंने क्या कर दिया है, शेड्यूल जारी कर दिया है कि इस महीने में हम ये भर्ती निकालेंगे, इस महीने में इसका एग्जाम होगा, फिर इस महीने ये भर्ती आएगी, फिर इस भर्ती का इस महीने एग्जाम होगा। तो सारा का सारा शेड्यूल मैंने पहले वीडियो डाल रखी है, आप वो देख लीजिएगा। तो दोस्तों, ये इतनी वैकेंसी खाली है, थोड़ी थोड़ी करके दोस्तों हर साल आपकी वैकेंसी आएगी। ग्रुप डी की भी आएगी, एनटीपीसी की भी आएगी, पैरामेडिकल की भी आएगी, ठीक है, टेक्नीशियन की भी आएगी, एएलपी की भी आएगी। तो जिनका सपना ये है कि उन्हें रेलवे के अंदर जॉब करनी है, या मेरे साथी जो आईटीआई अभी एट प्रेजेंट कर रहे हैं, या जो इनकी योग्यता वाली जो जॉब का पढ़ाई कर रही हैं, उनके लिए आने वाले दिनों में दोस्तों वैकेंसी निकलने वाली है। ये 1 मार्च के अकॉर्डिंग दो लाख छत्तीस हजार पद खाली हैं। जब आपकी आईटीआई पूरी हो जाएगी एक साल बाद, या जब अगली वैकेंसी आएगी तब तक बहुत सारे पद है ना वो आ, लोग रिटायरमेंट भी तो हो रहे हैं। तो यहाँ पे मान के चले कि तीन लाख वैकेंसी आपका इंतजार कर रही है रेलवे के अंदर, बस नीत और नियति होगी तो दोस्तों ये सरकार भर्ती कर देगी। अब भाई ये आपको पता है कि भाई कौन सी पार्टी भर्तियां ज्यादा निकालती है, कौन सी पार्टी किस तरीके से काम करती है रोजगार के ऊपर, ये आपको खुद अपना दिमाग लगाना है। तो फिलहाल अपडेट ये है, जिनका सपना रेलवे में लगने का है उनके लिए दो लाख छत्तीस हजार वैकेंसी तो ये है, रिटायरमेंट भी होंगे, यानी कि तीन लाख वैकेंसी आपका इंतजार कर रही है दोस्तों। तो ये गुड न्यूज आपके साथ शेयर करनी थी। इसके अलावा आप सभी कभी SSC का बैच लेते हो, कभी रेलवे का बैच लेते हो, कभी आप डी ट्रिपल एस बी का बैच लेते हो, कभी आप सीईटी का बैच लेते हो। अब आपको अलग-अलग इतने बैच लेने की जरूरत नहीं है। आधार फाउंडेशन बैच, इस बैच के अंदर ये सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। आपके एग्जाम में जो आए आप उनको पढ़ लीजिए। और ये एग्जाम तो आते रहते हैं, किसी में साइंस इंक्लूड हो जाती है, किसी में कंप्यूटर बाहर निकल जाता है, किसी में हिंदी बाहर निकल जाती है, लेकिन आते यही सब्जेक्ट आपके एग्जाम में। तो आप बेसिक टू एडवांस पढ़ना चाहते हैं तो Aadhaar foundation new online batch है ये, दस अप्रैल से क्लास स्टार्ट हो रही है, आप इस बैच में इनरोल कर सकते हैं। पहले सौ बच्चों के लिए फीस नौ सौ निन्यानवे रुपए है, उसके बाद में इसकी फीस दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए हो जाएगी। तो फटाफट जाइए KTDT ONLINE EDUCATION APP पर, आधार फाउंडेशन, इसके अंदर रिकॉर्डेड क्लास भी मिलेगी, क्लास नोट्स भी मिलेंगे, दस मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, ठीक है, लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड क्लासेस, सब कुछ इस बैच के अंदर मिलेगा। वैलिडिटी है अट्ठारह महीने की, तो आप ज्वाइन कर लो इसको, लैपटॉप के ऊपर भी आप देख सकते हो। तो आज की इस बेहतरीन वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।